Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी कोई अच्छे होंगे। आज हम लोग फिर से English Elective, ध्यान दीजिएगा, इलेक्टिव कोर्स से रिलेटेड, class 12 English से रिलेटेड एक important question और उसके आंसर का डिस्कशन करने वाले हैं। And the question is related to the model question paper 2024 current session के लिए, जो आप लोगों का एग्जामिनेशन अभी होने वाला है उसी से related. Question is question number 42, who was Frank, why did Eveline's father quarrel with him? ठीक है, Frank कौन है और एवलिन के पिता जो है वो क्यों उससे झगड़ा करते हैं। क्वेरल मीन्स होता है झगड़ा। ठीक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, Frank कौन है और एवलिन के पिता उससे क्यों झगड़ा करते हैं। ठीक है, ये जो आपका क्वेश्चन है ये आपका Eveline चैप्टर है उसी से लिया गया है। ठीक है, आप लोग देखिएगा, अ, इस क्वेश्चन पेपर में हम लोग ने ये 38 क्वेश्चन नंबर और 39 ये दोनों क्वेश्चंस जो हैं आप लोगों का एडुकेशन ऑफ गर्ल्स और ये इम्पोर्टेंस ऑफ ब्लड डोनेशन से related seminar attended by you, ये दोनों क्वेश्चंस भी किए जा चुके हैं अपलोड। ठीक है, आप लोग से मिस हो गया होगा तो ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, तो let's solve the question number 42, आज का हम लोग का 42 number. Okay, question is who was Frank, why did Eveline's father quarrel with him? Frank कौन था और एवलिन के पिता उससे क्यों झगड़ा करते हैं। Okay, answer is Frank was an Irish sailor. Frank जो था वो एक आयरिश सेलर था। सेलर that means आप लोगों का जो शिपिंग कंपनी होती है उसमें जहाज का कर्मचारी या नाविक आप बोल सकते हैं, जहाज चलाने वाला या जहाज का कोई कर्मचारी वगैरह। ठीक है, और, अ, सेलर था in Allan Line shipping company. ठीक है, इसकी जो जहाज कंपनी का नाम था Allan Line. Okay, and a man, और ये वो शख्स था वूम एवलिन एडमायर्ड, जिसकी एवलिन प्रशंसा करती थी, एक तरह से बोलिए तो लव करती थी। ठीक है, जिसको एवलिन पसंद करती थी। Okay, he was earning 8 pounds monthly, और उनकी, उसकी जो मंथली इनकम थी वो 8 पाउंड्स थी। His native country, that means उसका जो पैतृक निवास बोलते हैं, ठीक है, मदरलैंड जिसको बोलते हैं, वो क्या है, was in Buenos Aires, a port city in Argentina. ठीक है, अर्जेंटीना का है, साउथ अमेरिका का एक कंट्री है अर्जेंटीना, और वहीं का एक, अ, पतन वाला यानी बंदरगाह वाला शहर था जिसका नाम था ब्यूनस आयर्स, यहीं वो रहता था। ओके, साथ ही साथ he was expert in music, music में एक्सपर्ट था, जेनरस था, मैनली था and open hearted. That means एक युवा के, एक वयस्क के जितने गुण होते हैं वो सारे लगभग उसमें थे।
साथ ही साथ he was talkative and took Evelyn as granted without prior meeting with her father. ये जो Frank था, इसका जो नेचर था ये थोड़ा बातूनी टाइप का था, बहुत हंसमुख था, ओपन हार्टेड, हमने बोल ही दिया ओपन हार्टेड, ठीक है। तो ये काफ़ी टॉकेटिव था, ये टॉकेटिव मतलब बातूनी जिसको बोलते हैं, ठीक है, जो ज़्यादा बात ही करता है। And took Evelyn as granted without prior meeting with her father, ठीक है। और ये क्या करना चाहता था, मतलब बिना उसके फादर से मीटिंग की, ठीक है, बिना उसके पिताजी से मिले Evelyn के वो उसे ले जाना चाहता था, ठीक है। जनरली क्या होता है, मान लो लड़का लड़की एक दूसरे को पसंद किए और तो क्या करता है, ल-, मतलब लड़के को लड़की के पिता से उसका लिए मतलब प्रपोज करना पड़ता है कि प्रस्ताव रखना पड़ता है कि हम आपकी लड़की से शादी करना चाहते हैं वगैरह वगैरह ऐसा करके, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है कि वो उसके पिता से बिना मीटिंग किए उसको वो ले जाना चाहता था, किसको, Evelyn को ले जाना चाहता था। He wanted to marry her, वो उससे विवाह करना चाहता था भागकर, ठीक है। और उसने Evelyn को भी अपने विश्वास में ले लिया था। And allured her to elope with him, allured माने लुभाना, ठीक है। और उसने Evelyn को भी लुभा लिया था कि वो उसके साथ भाग जाए। इलोप, इलोप मतलब चोरी छुपकर भागना को इलोप बोलते हैं, ठीक है। वो ये चाहता था, मतलब बिना उसके पिताजी को बताए उसने उसे राज़ी कर लिया था कि वो उसके साथ भाग जाए और वे लोग फिर भाग कर शादी वगैरह कर लेंगे, ऐसा करके था, ठीक है। Eveline's father had a quarrel with him. अब फिर झगड़ा क्यों हुआ Eveline's के पिताजी का? तो Evelyn के पिताजी का quarrel इसलिए हुआ झगड़ा because he discovered his affair with Evelyn, क्योंकि इन लोगों जो चोरी छुपे मिलते थे, इन लोगों का जो लव अफेयर था, इसके बारे में उसके पिताजी को भनक लग गई, ठीक है, उसकी चोरी पकड़ी गई। और her father being a sole guardian after the death of Eveline's mother, अब क्या था, Evelyn की माँ नहीं थी, तो Evelyn की मदर का डेथ होने के बाद एकमात्र जो है उसके गार्जियन कौन बचे थे, Evelyn के पिताजी, ठीक है, क्योंकि मम्मी नहीं है। और जनरली इस प्रकार की जो बातें होती हैं, अ, शादी विवाह से रिलेटेड, लव वगैरह की बातें, तो ये लोग, अ, यदि लड़की है तो माँ के साथ मतलब ज़्यादा ट्यूनिंग बनता है, वो सारे चीज़ें बताती है माँ को। लेकिन यहाँ केस क्या है, उल्टा है, ठीक है। तो पिताजी को जब पता चलता है ऐसा करके, तो ऑब्वियसली, ऑब्वियस सी बात है कि, अ, कोई भी पिता होगा वो उसे गुस्सा आएगा, वो उससे झगड़ा करना चाहेगा, तो उसे ये पसंद नहीं होगा, ठीक है। तो Evelyn की मदर की मृत्यु के पश्चात उसके एकमात्र गार्जियन उसके पिताजी बच गए थे। और would have taken Frank's approach to love making just a cheat. और उसने इस प्रकार से जो जाना कि Frank के साथ मतलब उसकी दोस्ती है उसकी बेटी की, तो उसने इसको कैसे लिया कि, अ, Frank का जो लव मेकिंग है, ठीक है, ये क्या है, ये जस्ट एक आपका, अ, चीट है। चीट माने छलावा जिसको बोलते हैं, धोखा, ठीक है, ये कुछ नहीं है, मतलब एक धोखा है, ठीक है, वो उसकी बेटी को बहला फुसला लिया है ऐसा करके। As he had not first tried to see him, क्योंकि उसने यदि ऐसी बात थी तो उसको पहले मेरे पास आना चाहिए था, लेकिन वो ऐसा नहीं किया, इसलिए वो, अ, Eveline को डांटता भी है, ठीक है, वो उसे धमकी भी देता है कि तुम उससे नहीं मिलोगी बोल के, ऐसा करके, ठीक है। ही परहैप्स हैड प्रिजम्पशन, ठीक है, और ऐसा माने लग रहा है कि Eveline के जो पिताजी थे उनमें एक प्रिजम्पशन मीन्स अवधारणा जिसको बोलते हैं, वो अवधारणा थी about the behaviour of sailors. किस विषय में? सेलियर, अ, सेलर लोग जो नाविक लोग होते हैं, जहाज के कर्मचारी होते हैं, उन लोगों के आचरण से रिलेटेड कि वो बैड कैरेक्टर्स के होते हैं, ठीक है। जैसे हम लोगों के सोसाइटी में भी होते हैं ना, जैसे कि मान लो वो कुछ रोजी रोजगार नहीं करता है या कुछ सड़क छाप है या उसी टाइप का कुछ काम करता है, तो हम लोग समझ जाते हैं कि ना ये थोड़ा आवारा टाइप का है, वैसा ही। तो वैसा ही थिंकिंग था, वैसा ही फिलॉसफी था आपका Eveline के पिताजी का। वो बोलते हैं कि हम ये बिहेवियर, अ, सेलर लोग का बिहेवियर को अच्छे से जानते हैं, because he states, क्योंकि चैप्टर में उन्होंने कहा है, क्या कहा है, I know these sailor chaps, यानी मैं इन सेलर चैप्स यानी इन जहाजियों को, इन नाविकों को बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ। That means क्या, ये लोग अच्छे नहीं होते हैं, ठीक है, उनका मतलब मैरिड लाइफ बोलिए या लव अफेयर बोलिए, वो सक्सेस नहीं होता है, ऐसा कहने का उनका मतलब था, ठीक है। सो लर्नर्स, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्यों Frank कौन था फर्स्ट ऑफ ऑल और Eveline के पिता उससे क्यों झगड़ा लड़ते हैं, ठीक है। तो Frank जो है वो, अ, आयरिश सेलर था एलन लाइन शिपिंग कंपनी में। उसका यदि घर का बात करें तो वो था Buenos Aires, port city in Argentina, South America. और साथ ही साथ वो एक्सपर्ट था म्यूज़िक में, जेनरस था, मैनली था, ओपन हार्टेड था, बहुत ज़्यादा बातूनी था। और साथ ही साथ वो Eveline को भी मना लेता है उसके पिताजी से बिना भेंट किए, और वो उसे विवाह करना चाहता था और साथ ही साथ उसे मना लेता था अपने साथ भागने के लिए भी, ठीक है। अब उसके पिताजी को ये सारी बात पता चल गई उनके अफेयर के बारे में और वो उससे झगड़ा करने लगे। और her father being a sole guardian, क्योंकि वह जो है उसके पिताजी ही एकमात्र बचे थे, क्योंकि उसकी माँ की मृत्यु हो गई थी, तो सारी जिम्मेवारी पिता के ऊपर आ गई थी। और ऐसे सिचुएशन में, ठीक है, साथ ही साथ वो सोचता था, एक्चुअली में देखा जाए तो वो ये सोचता था कि Eveline की, अ, शादी ना हो। क्यों ना हो? क्योंकि उसका पिताजी जो है वो बूढ़ा हो गया था और बुढ़ापे में उसका एकमात्र सहारा उसका बेटी थी, Eveline ही थी, ठीक है, ठीक है। और एक बात बताना चाहूँगा, या Eveline, अ, जो है ये इसका, अ, Eveline हम लोग बोल रहे हैं, अ, Eveline that means इसका शाब्दिक अर्थ होता है कुंवारी, ठीक है। कुंवारी लड़की जो होती है जिसका विवाह नहीं हुआ रहता है, उसके लिए ये टर्म आया है Eveline। और पूरे चैप्टर में उसे Eveline ही बोला जा रहा है। एक्चुअली में उसका नाम था मिस हिल। क्या नाम था? Miss Hill, okay.
तो इसलिए वो चाहता था कि उसका बुढ़ापा का सहारा भी छीन जाएगा, इसलिए वो आ, मतलब उसका विवाह ही ना हो ऐसा भी सोचता था, ठीक है। तो इसलिए उसके ऊपर ये जिम्मेवारी थी जो भी हो। और इस प्रकार से उसी दौरान Frank का अप्रोच आता है कि वो उससे लव करता है ऐसा करके उसको पता चलता है, तो ये बोलता है कि ये कुछ नहीं है ऐसा, ये बस चीटिंग है, ठीक है। क्योंकि ऐसी उसमें प्रिजम्पशन थी, अवधारणा थी कि ये जो सेलर लोग होते हैं, ये नाविक लोग इसी प्रकार से लव अफेयर करते हैं जो कि सक्सेस नहीं होता है, ठीक है। I hope आप लोगों को आंसर पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। फ्यूचर में हम लोग इसी प्रकार से और भी क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट, प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे। Please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like share subscribe our channel. Thank you.